यदि आप लोग भी सप्तमी और अष्टमी का व्रत रखने वाले हैं तो आप इस शकरकंदी की रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बहुत हेल्दी रेसिपी है, शकरकंद से बना हुआ है, जो बहुत सारे vitamin का एक अच्छा स्रोत होता है। Hey everyone, welcome back to Deepa ke vyanjan channel. चलिए आज बनाते हैं Navratri special recipe में शकरकंदी का हलवा, जो बहुत डिलीशियस बनता है और बहुत आराम से बना सकते हैं। सबसे पहले थोड़ा सा प्रिपरेशन कर लेंगे। तो यहाँ पर मैं Dry fruits चॉप कर रही हूँ, जिसमें मैंने लिया है काजू, Pista और Kismish. Dry fruits को आप बारीक चॉप कर ले या फिर किसी चॉपर में डालकर इसे झटपट से इस काम को कर सकते हैं। तो यहाँ पर सारा ड्राई फ्रूट कट चुका है और मैंने यहाँ पे लिया है 250 ग्राम शकरकंदी, जिसे उबाल कर मैंने फ्रिज में रख दिया था थोड़ी देर के लिए ताकि ये सेट हो जाए। आप चाहे तो शकरकंद को डायरेक्ट उबाल कर भी इसका हलवा बना सकते हैं, वो भी काफ़ी अच्छी बनती है, पर मुझे इस तरह से बनाना ज़्यादा पसंद है, इसलिए मैं इस प्रोसेस को आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ। यहाँ पर शकरकंदी भी तैयार हो गया है। अब कुकिंग स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैंने पैन को गर्म होने के लिए रखा है। पैन के गर्म होने पर इसमें डाल दे दो बड़े चम्मच घी। घी गर्म हो गया था, अब मैं इसमें डाल रही हूँ Dry fruits ताकि ये थोड़ा सा रोस्ट हो जाए। तो Dry fruits को भी मैंने यहाँ पे फ्राई कर लिया है, इसे एक अलग बर्तन में निकाल लेंगे। अब इसी घी में हम फ्राई करेंगे शकरकंदी। शकरकंदी को आप डायरेक्ट उबाल कर हाथों से मैश करके उसे भी आप घी में डालकर फ्राई कर सकते हैं, तो उसका भी हलवा काफ़ी अच्छा बनता है। हलवे में थोड़ा थोड़ा चंक्स आता है शकरकंदी का, तो वो भी काफ़ी अच्छा टेस्ट देता है। पर मुझे इस तरह से टेक्सचर ज़्यादा पसंद है, इसलिए मैं इस तरह से बनाना ज़्यादा पसंद करती हूँ। यहाँ पर मैंने लो टू मीडियम फ्लेम पर शकरकंदी को अच्छी तरह से पाँच से सात मिनट भुना है। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ grated coconut. तो सूखे हुए नारियल को भी मैंने ग्रेटर से ग्रेट कर लिया है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ दो चम्मच चीनी। चीनी के जगह पे आप गुड़ या फिर खांड का भी यूज़ कर सकते हैं। आधा चम्मच मैंने डाला है छोटा इलायची पाउडर और सारे जो Dry fruits मैंने फ्राई करके रखा था वो भी मैंने इसी में ऐड कर दिया है। अब सबको अच्छी तरह से चलाते हुए लो टू मीडियम फ्लेम पर फ्राई करेंगे। आप कलर देख सकते हैं कितना अच्छा कलर आया है, थोड़ा सा सुनहला कलर है और टेस्ट में तो मत पूछिए, एक नंबर का बनता है। यदि आप इसमें दूध भी ऐड करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, पर मुझे इस तरह से ज़्यादा पसंद है। इस शकरकंदी के हलवे को बिना किसी टेंशन के 10 से 12 दिन तक आराम से फ्रिज में रख कर खा सकते हैं। बहुत अच्छा लगता है और जैसे गाजर का हलवा बनाकर हम रख सकते हैं वैसे ही इसे भी आप बनाकर रख सकते हैं। अब मैं आपको सर्व करके दिखा रही हूँ। देखने में ही कितना टेम्पटिंग और यमी लग रहा है। बहुत ही अच्छी रेसिपी है, आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा। एकादशी के व्रत में भी आप इस रेसिपी को खा सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने टेस्ट किया है और इसका टेस्ट बिल्कुल ऑसम था।
अब मैं शकरकंदी के हलवे को आपको दूध में भी बनाकर दिखा दे रही हूँ। बहुत अच्छा बनता है ये भी, पर मुझे सूखा ज़्यादा पसंद है, इसलिए मैं सूखा बनाना ज़्यादा प्रेफर करती हूँ। तो इस तरह से मैंने दूध डाला है, इसको अच्छी तरह से मिक्स किया है और ये हलवा कुछ इस तरह से बनकर तैयार हो गया है। तो आप अपने व्रत में इसे भी खा सकते हैं। ये भी बहुत अच्छी बनती है और बहुत इजी टू कुक है। आप लोग को ये रेसिपी अच्छे लगे तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा अपने फैमिली और अपने फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए। तो यहाँ पर मैंने दो तरह से बना के दिखाया है, आपको जो पसंद आए आप वो बनाइए, खाइए और मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसे लगी। तो यहाँ पर मैंने दूध वाला शकरकंदी का हलवा ट्राई किया है, ये अच्छी बनी थी और यहाँ पर ड्राई वाली ये बहुत अच्छी बनी थी। चलिए मिलती हूँ एक और नए रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।